प्रज्ञा, क्या वाकई में Chirag Paswan को जो पांच सीटें दी है, क्या उन पर वो एनडीए का परचम लहरा पाएंगे?
देखिए अ, मुझे नहीं लगता कि अ, Chirag Paswan जो है उनके लिए करना आसान होगा। और सबसे बड़ी बात कि मान लीजिए अगर वो जीत भी जाते हैं तो पहले भी तो उनके सांसद उन्हें छोड़कर पशुपति के पास चले गए थे। हो सकता है कि जीत हासिल होने के बाद भी छोड़कर चले जाएं और अभी जो दो सांसद उनके पास वापसी करते हुए नजर आए उन पर भी आखिरकार कैसे भरोसा किया जा सकता है। तो जाहिर तौर पर लग रहा है कि Chirag Paswan के सहारे कहीं ना कहीं BJP अपनी पार्टी को मजबूत कर रही है, क्योंकि Chirag Paswan से नाराज होकर अगर पशुपति जो है वो दूर चले जा रहे हैं, यहाँ पर आरजेडी में जा रहे हैं, तो आप समझ जाइए कि उनके सांसद सीधे-सीधे कहीं ना कहीं BJP के पास आ जाएंगे। तो ये पूरी की पूरी रणनीति है कि किस तरह से यहाँ पर पशुपति को अलग करके चिराग से कहीं ना कहीं पार्टी को जो है वो कमजोर किया जा सके।
अच्छा, पार्टी को कमजोर किया जा सकता है, लेकिन यहाँ जिस तरीके से पशुपति पारस को चर्चा थी कि पहले पांच सीटें थी कि पांच सीटिंग एमपी या पांच सीटें दे दी जाएगी, फिर आया कि एक सीटें, यहाँ एक भी सीट नहीं दी गई, क्या कारण हो सकता है इसका?
देखिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि भारतीय जनता पार्टी की जो एकमात्र रणनीति है कि वो किस तरह से जो दिग्गज नेता हैं जिनके चेहरे पर वोट डलते हैं उन्हें कहीं ना कहीं साइडलाइन करने की कोशिश यहां पर करती हुई नजर आ रही है। Chirag Paswan को अगर आप देखें तो राजनीति में उनका उतना ज्यादा वर्चस्व नहीं है, वे सिर्फ और सिर्फ अपने पिता की धरोहर को संभाल रहे हैं। लेकिन अगर पशुपति की आप बात करें तो उनका नाम चलता है हाजीपुर में, अगर उनके सांसद भी चले जाएं तो भी कहीं ना कहीं उनकी जीत यहाँ पर निश्चित है। इसीलिए खास तौर पर जो हाजीपुर सीट है जो वो बार बार मांग रहे थे वो जानबूझकर Chirag Paswan को दी है कि कल अगर जीत हासिल हो जाती है यहाँ पर उनके पिता के नाम पर Chirag Paswan को, तो कहीं ना कहीं बाद में Chirag Paswan को साइड करके उनके सांसदों को BJP अपने खेमे में कर लेगी।
बिल्कुल, यहाँ पर Chirag Paswan को साइड करके उनकी जो सांसद हैं उन्हें अपने खेमे में कर लेगी। ये बात भी, ये आरोप भी लगातार विपक्ष का लगाया गया, विपक्ष के द्वारा लगाया गया कि आप एनडीए के साथ अब मत जाइए, आप जो सीटें अगर जीत जाएंगे, जो सांसद आपके बनेंगे, उन्हें BJP अपनी पार्टी में शामिल करा के आपकी पार्टी में और भी ज्यादा टूट और भी ज्यादा फूट की स्थिति उत्पन्न कर देगी। विपक्ष का लगातार ये कहना था। लेकिन अब सीट शेयरिंग हो चुकी है, जहां 2019 के आम चुनावों में बिहार में एनडीए के साथ यहां पर तीन सहयोगी दल थे, तो कुल मिलाकर के यहाँ जो अब की स्थिति अगर देखी जाए तो यहाँ कई सहयोगी दल है। क्या यहाँ पर एनडीए उसी ही अपनी विरासत को, उसी वर्चस्व को जारी रख पाएगी या फिर इस बार एनडीए को बिहार में झटका लगेगा? हमारे सहयोगी सिराज है। सिराज, उनतालीस सीटों पर जीत हासिल हुई थी एनडीए को, केवल तीन सहयोगी दल थे, जेडीयू, BJP और अविभाजित लोजपा। क्या इस बार भी वैसा ही हो पाएगा, वैसे ही प्रदर्शन एनडीए कर पाएगा या ज्यादा सहयोगी दल और आंतरिक कलह के चलते झटका लगेगा?
जी बिल्कुल, BJP जिस तरीके से उनचालीस सीटें जीती थी साल 2019 के लोकसभा चुनाव में, लेकिन कहीं ना कहीं BJP और एनडीए के लिए अब बिहार जो है आ, कह सकते हैं चुनौती है, क्योंकि जिस तरीके से Tejaswiyadav लगातार लोकप्रियता उनकी बढ़ती जा रही है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से अभी अंतरकलह जो देखने को मिल रही है, इसका निश्चित रूप से जनता के बीच प्रभाव पड़ेगा। और कहीं ना कहीं अब Nitish Kumar जैसे पहले साफ सुथरे नेता थे, लेकिन अब जिस तरीके से Tejaswiyadav लगातार उनके खिलाफ जो है हमला बोलते हुए नजर आ रहे हैं और पलटी मारने का जो उनका रवैया है, इसके खिलाफ भी अब जनता जो है सक्रिय नजर आ रही है और जनता के बीच ये मुद्दा जो है एक बनकर उभर रहा है। और Tejaswiyadav लगातार इस बात को उठा रहे हैं और जिस तरीके से Tejaswiyadav ने सत्रह महीने में जो है उप मुख्यमंत्री के पद पर रहते हुए नौकरियां दी, रोजगार दिया, उसी मुद्दे को उठाते हुए अब कहीं ना कहीं Tejaswiyadav लगातार जो है लोगों के बीच जा रहे हैं, अपनी बातों को रख रहे हैं। और निश्चित रूप से दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले और अभी का देखें तो कांग्रेस और कह सकते हैं आरजेडी गठबंधन के साथ चुनाव लड़ रही है, तो निश्चित रूप से BJP उतना ज्यादा प्रभावी ढंग से प्रदर्शन नहीं कर पाएगी। निश्चित रूप से कुछ सीटों पर जरूर हार का सामना करना पड़ेगा।
कुछ सीटों पर हार का सामना करना पड़ेगा। 40 लोकसभा सीटों पर बिहार की जनता ने अपना मत डाला था 2019 के आम चुनावों में। एक और था महागठबंधन तो दूसरी और था विकल्प के रूप में एनडीए गठबंधन। एनडीए गठबंधन अविभा-, अविभाजित LJP थी, जेडीयू थी और BJP थी, लेकिन सहयोगी दल बढ़ चुके हैं। जहां Chirag Paswan को तवज्जो देते हुए पशुपति पारस को हल्के में आंका गया। क्या वाकई में हल्के में आंक लिया गया है? यह हमारी सहयोगी माही है। माही, क्या पशुपति पारस को वाकई में हल्के में आंका गया कि एक भी सीट नहीं दी गई? क्या Chirag Paswan बेहतर कर पाएंगे BJP नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन के लिए या पशुपति पारस कर पाती?
देखिए, हल्के में आंकने वाली बात तो अभी ये साफ तौर पे नहीं की जा सकती, लेकिन वाकई में जिस तरीके से Chirag Paswan को मोदी का हनुमान कहा जाता था और कहीं ना कहीं उस, उस चीज़ की उनको वैल्यू दी गई है और जिसकी वजह से Chirag Paswan की जो इमेज है वो मोदी जी को या फिर अमित शाह को भी पता है कि उनका जो जनाधार है वो युवाओं के बीच में लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और पशुपति कहीं ना कहीं अब डाउनफॉल पे जाते हुए नजर आ रहे हैं। जैसे हाजीपुर सीट को लेकर कहीं ना कहीं घमासान मचा हुआ था, ऐसे में कहा जा सकता है कि उनको तवज्जो ना देकर Chirag Paswan को तवज्जो दी गई और उनको हाजीपुर सीट और जमुई सीट जिसको लेकर ज़्यादा घमासान चल रहा था उसको तवज्जो उनको दिया गया है। इसकी वजह से कह सकते हैं अब पशुपति पारस इस्तीफा भी दे सकते हैं केंद्रीय मंत्रिमंडल से, तो अब देखना होगा कि आने वाले टाइम में उनका क्या निर्णय होता है, या वह तेजस्वी के साथ जाते हुए नजर आते हैं या फिर खुद से ही चुनाव लड़ेंगे।
बिल्कुल, यहाँ पर अब पशुपति पारस ने इस्तीफा तो केंद्रीय मंत्रिमंडल से दे दिया है, लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये है कि क्या वो तीसरा एक खेमा बनाएंगे, क्या तीसरा मोर्चा लेकर बिहार के आगामी आम चुनाव में उतरने वाले हैं या फिर महागठबंधन का हिस्सा बन जाएंगे? लेकिन यहाँ पर BJP, जहां चर्चा है सीट शेयरिंग को लेकर इंडिया गठबंधन में कल है कि इसी ही सीट शेयरिंग नामक जाल में BJP भी फंस रही है, एनडीए गठबंधन भी फंस रहा है। हरियाणा में जहां एक और देखने को मिला, महज हिसार भिवानी नाम की दो लोकसभा सीटों को लेकर जेजेपी के साथ BJP का गठबंधन टूट गया, तो यहां सीट शेयरिंग को लेकर ही पशुपति पारस भी अलग हो गए कि जिस तरीके से अगर यहां BJP को सहयोगी दलों का साथ मिल रहा है, कुछ नए सहयोगी दल जुड़ रहे हैं, तो पुराने सहयोगी दल भी दूर खिसक रहे हैं। क्या ये दूरी BJP को आम चुनावों में बेहतर प्रदर्शन से भी दूर कर देगी। नाज़मीन, जिस तरीके से हरियाणा में देखने को मिला, जेजेपी से गठबंधन टूटा सीट शेयरिंग को लेकर, यहाँ पशुपति पारस से दूरी हो गई है सीट शेयरिंग को लेकर, क्या ये दूरी BJP को आगामी आम चुनावों में ज्यादा सीटों के लक्ष्य से भी दूर कर देगी?
देखिए बिल्कुल, यहाँ पर पशुपति पारस की बात करें, वो खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये कहते हुए नजर आई कि मैं केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दे रहा हूँ क्योंकि मेरी पार्टी के साथ और मेरे साथ नाइंसाफी हुई है। इससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पशुपति पारस नजर आए थे, वो ये कह रहे थे कि मुझे एनडीए से उम्मीद है, इस उम्मीद को एनडीए टूटने नहीं देगा। यानी कि उन्हें मालूम था कि हाजीपुर की सीट एनडीए की तरफ से उन्हें मिलेगी, लेकिन जैसे ही Chirag Paswan को पांच सीटें दे दी जाती हैं, जिसमें समस्तीपुर, जमुई और हाजीपुर की बात करें, ये तीन सीटें जो हैं सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। खुद Chirag Paswan कहते हुए नजर आते हैं हाजीपुर पिता की सीट है, समस्तीपुर एक तरीके से यहाँ पर उनका गढ़ माना जाता है, जमुई सीट उनकी संसदीय सीट है। तो ऐसे में Chirag Paswan को खुश एनडीए ने किया है, लेकिन यहाँ पर तस्वीरें ये भी निकलकर सामने आ रही हैं कि अगर Chirag Paswan को खुश किया गया है, पशुपति पारस को नाराज किया गया है, तो अब उनके कदम महागठबंधन की तरफ बढ़ेंगे। महागठबंधन की तरफ बढ़ेंगे तो कई और सांसद भी जाएंगे। लेकिन इस बार के लोकसभा चुनाव में तो ये करिश्मा एनडीए कर दिखाएगा, लेकिन विधानसभा चुनाव भी आने हैं। 2025 में विधानसभा चुनाव आएंगे, उस दौरान क्या होगा? यही पशुपति पारस का समर्थन अगर आरजेडी को मिल जाता है, आसानी से विधानसभा चुनाव जीत जाएंगे, एनडीए यहाँ पर फिर से हारता हुआ नजर आएगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पर दिखाती है कि खुद एनडीए गलती कर रहा है, Chirag Paswan को इतनी सीटें देके कम से कम यहाँ पर तीन सीटें दे देते काफी होता, पांच सीटें ज्यादा मानी जा रही हैं। यहाँ पर आप पशुपति पारस को दो सीटें दे देते तो भी खुश हो जाते, लेकिन यहाँ पर नाराजगी पैदा करने का काम खुद एनडीए ने किया है। अब उनका जो दल है वो कहीं ना कहीं बिहार में तो टूट कर रहेगा।
अच्छा, जो पांच सीटें पशुपति पारस से इतर हटके Chirag Paswan को दी है एनडीए ने, क्या पशुपति पारस अगर महागठबंधन में जाते हैं, क्या महागठबंधन वही पांच सीटें दे सकता है जो Chirag Paswan को एनडीए ने दी है?
देखिए बिल्कुल, क्योंकि जैसे कि बात करें बीते दिन जहां पर एनडीए की बैठक होती हुई दिल्ली में नजर आई थी, जिसमें Nitish Kumar पहुंचे थे दिल्ली, तो वहीं आरजेडी और कांग्रेस की भी बैठक देखने को मिली थी। तस्वीरें यहां पर यह भी निकलकर सामने आई थी कि आरजेडी ने कहीं ना कहीं रणनीति बनाई है कि वो खुद 20 से 21 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, 40 लोकसभा सीटें बिहार में हैं, वहीं कांग्रेस पार्टी को 10 से 11 सीटें देने की बात की गई है। इसके अलावा कुछ सीटें यहाँ पर बचती हैं, ये भी कहा जा रहा है 6 से 7 सीटें अगर बचती हैं तो वो यहाँ पर इन ऐसे दलों को दी जाएगी जो एनडीए से कहीं ना कहीं नाराज है। अगर वो अभी फैसला ले लेते हैं कि हम महागठबंधन का हिस्सा बन जाते हैं तो ये सीटें दे दी जाएंगी। पशुपति पारस सबसे आगे नजर आ रहे हैं, मुकेश सहनी की बात करें वो आगे नजर आ रहे हैं, तो ये सीटें अगर उन्हें दे दी जाती हैं तो आरजेडी यहाँ पर मजबूती के साथ बिहार में आएगी।
और अगर वाकई अगर ये दल उनके साथ नहीं जुड़ते हैं, यहाँ पर ये पार्टियां नहीं आती हैं, तो कहीं ना कहीं इन सीटों को लेकर भी बंटवारा हो जाएगा कांग्रेस और आरजेडी में। लेकिन साफ है कि यहाँ पर सीटें छोड़ रखी हैं आरजेडी ने, ताकि यहाँ पर पशुपति पारस आ जाए, मुकेश सहनी आ जाए। अब तो उपेंद्र कुशवाहा की नाराजगी भी देखने को मिल रही है, एक सीट मिल गई फिर भी नाराजगी देखने को मिल रही है। तो साफ तौर पर आरजेडी यहाँ पर पूरी तरह से तैयार है कि कैसे इन दलों को अपनी तरफ खींचा जा सके।
बिल्कुल, यहाँ पर इन दलों को अपनी तरफ किस तरीके से खींचा जा सके। अब यहाँ पशुपति पारस ने केंद्रीय मंत्री के पद से इस्तीफा जरूर दे दिया है, लेकिन यहाँ पर अभी ये सवाल तो बना हुआ है कि क्या वे यहाँ वापसी कर लेंगे, क्या यहाँ पर एनडीए गठबंधन में बने रहेंगे, यहाँ पर साथ निभाते चलेंगे आगे, या फिर इंडिया गठबंधन का हिस्सा बन जाएंगे। और अगर वो इंडिया गठबंधन का हिस्सा बन जाते हैं तो क्या BJP नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन की और मुख्य रूप से BJP की आगामी आम चुनावों में बिहार की 40 लोकसभा सीटों पर चिंताएं और चुनौतियां बढ़ जाएंगी? इस पर आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9।